हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे उद्देश्य और विधेय की। कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में लगभग इनसे संबंधित एक दो क्वेश्चन आते हैं। तो उद्देश्य और विधेय, यह वाक्य के भेद होते हैं। उद्देश्य, किसी वाक्य में उद्देश्य उसे कहते हैं जो कर्ता होता है। जैसे अनुराग खेलता है, अनुराग क्या है, करता है, क्या कर रहा है, खेल रहा है। तो अनुराग यहाँ पर को होगा मेरे पास उद्देश्य। उद्देश्य का मतलब है सब्जेक्ट, जिसके बारे में कुछ बताया जाता है उसे उद्देश्य कहते हैं। जैसे अनुराग खेलता है, सचिन दौड़ता है, इन वाक्यों में अनुराग और सचिन के विषय में बताया गया है, अतः ये उद्देश्य हैं। इनके अनुराग और सचिन के विषय में कुछ बताया जा रहा है, अतः ये क्या है, उद्देश्य हैं। इसके अंतर्गत कर्ता और कर्ता का विस्तार आता है। इसके अंतर्गत कर्ता जो भी करता है, जैसे अनुराग करता है, खेल रहा है, सचिन दौड़ रहा है, करता है, तो कर्ता और कर्ता का विस्तार आता है। देखिए प्रश्न आता है कि निम्नलिखित तीन चार वाक्य दे देगा, उसमें कह देगा कि उद्देश्य छांटो, इस टाइप से कुछ भी आ सकता है। तो जैसे परिश्रम करने वाला व्यक्ति सदा सफल होता है, तो यहाँ जो ये परिश्रम करने वाला व्यक्ति है यह कर्ता का विस्तार है, तो ये भी एक क्या है, उद्देश्य है। दूसरा आता है विधेय। वाक्य में उद्देश्य के बारे में जो कुछ कहा जाता है, उद्देश्य के बारे में जो कुछ कहा जाता है उसे विधेय कहते हैं। जैसे अनुराग खेलता है, यहाँ पर को उद्देश्य के बारे में बताया गया है कि वह खेल रहा है, तो यहाँ खेलना क्या है, विधेय है। दूसरे शब्दों में वाक्य में कर्ता को अलग करने वाले वाक्य में जो भी शेष रहता है उसे विधेय विधेय कहते हैं। जो भी कर्ता से अलग हो जाता है, कर्ता से अलग हो जाता है, उसे हम क्या कहते हैं, विधेय कहते हैं। तो यहाँ पर को इसके अंतर्गत विधेय और विधेय का विस्तार आता है। जैसे लंबे लंबे बालों वाली लड़की अभी अभी एक बच्चे के साथ दौड़ती हुई उधर से गई। देखो लंबे लंबे बालों वाली लड़की, तो यहाँ पर को क्या है, उद्देश्य है, और उसके बारे में क्या बताया जा रहा है कि अभी अभी वह बच्चे के साथ दौड़ते हुए गई, तो इसका मतलब यहाँ पर को जो अभी अभी एक बच्चे के साथ दौड़ते हुए गई, यहाँ होगा मेरे पास विधेय। तो उद्देश्य होता है, उद्देश्य होता है सब्जेक्ट जिसके बारे में बताया जा रहा है, कर्ता, और विधेय होता है जो चीज़ बताई जा रही है।